राम राम भाई और बहनों। भाइयों, आजकल सर्दी बहुत पड़ रही है और यहाँ तक कि बर्फ़बारी भी हो रही है ऊपर हिमालय में, और हमारे यहाँ तो सर्दी बहुत पड़ रही है, आपके पता नहीं कैसी पड़ रही होगी। इस सर्दियों के अंदर ज़्यादातर एक समस्या पैदा हो जाती है, हालांकि ये बहुत बड़ा रोग नहीं है, सर्दियों सर्दियों में ही रहता है, लेकिन किसी की चमड़ी ऐसी सेंसिटिव होती है और ज़्यादातर ये लेडीज़ में यानी स्त्रियों के अंदर ये रोग ज़्यादा होता है कि हाथों पैरों की जो उंगलियां हैं, इन उंगलियों में लाली आ जाती है और सूजन आ जाती है और इतना तेज़ दर्द होता है कि थोड़ा सा भी यूँ टच कर लिया तो फिर बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द होता है। तो ऐसा अगर किसी के है तो आज मैं ये नुस्खा बहुत ही बढ़िया उनके लिए लेके आया हूँ। इस वीडियो को स्किप ना करें, पूरा देखें। और जैसा कि मैं आपको रिक्वेस्ट किया करता हूँ कि मैं हूँ रविगिरी और आप मेरा ये चैनल देख रहे हैं रविगिरी बाबा का सच। जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन बटन है उसको दबाना ना भूलें। उसको दबाओगे तो आपको ऐसे वीडियो टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो आपके लिए मैं ये नुस्खा लेके आया हूँ, बहुत ही आसान नुस्खे मैं बताया करता हूँ, जैसा कि आपको विदित है। आज भी मैं ऐसा नुस्खा बता रहा हूँ कि आप एक बार पहली बार लगाओगे तो भी आपके पूरा फायदा पड़ेगा। और मैं बहुत अच्छा नुस्खा बताऊंगा, आपको परेशानी बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि इससे माता बहनें बहुत परेशान रहती है और कारण यही होता है कि ज़्यादातर वो कपड़े धोती है तो उनके जो हाथ जब डिटर्जेंट पाउडर से लगते हैं और उसके अंदर जो कास्टिक सोडा होता है, बस उसी के रिएक्शन के कारण ऐसा होता है, कोई बड़ी बीमारी नहीं होती, लेकिन फिर भी ये इतनी भयंकर बन जाती है सर्दियों के अंदर कि उसके ऊपर थोड़ा सा भी टच होते ही बहुत ज़्यादा दर्द होता है और लाल हो जाती है, सूजन आ जाती है उंगलियों में, चाहे हाथों की उंगलियों हो चाहे पैरों की उंगलियां हो। तो ऐसे में आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको क्या कर रहा है कि सरसों का तेल ले लेना है, उसको हल्का गर्म करके थोड़ा सा उसमें हल्दी डाल लेनी है। हल्दी डालकर उसके अंदर हल्दी को थोड़ा सा पकने देना और उसके बाद में नीचा उतार लेना और उसको नरम हाथ से हाथों पैरों के जहाँ भी ये लाली दिखाई दे, दर्द दिखाई दे, पूरे हाथों पैरों के यहाँ तक आगे आगे उंगलियों के लगा लेना। आपके दर्द थोड़ी देर के अंदर ख़त्म हो जाएगा, लाली भी कम हो जाएगी। आपके दूसरा नुस्खा भी बता रहा हूँ और उसके साथ साथ में कुछ बातें और भी बताऊंगा इसके बारे में, ताकि आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे।
जैसे कि सबसे बड़ी बात कि कुछ लोग होते हैं जो आग के ऊपर तापने लग जाते हैं, इससे ये रोग बढ़ता है, कम नहीं होता है। एक बार ज़रूर पता लगेगा, लेकिन जैसे ही आग से हम दूर करेंगे तो वो हमारा दर्द बढ़ जाएगा, इसलिए आग पर ही कभी भी उंगलियों को ना तपाएं। और दूसरी बात कि इनके ऊपर दर्द के साथ साथ में खुजली भी चलने लग जाती है, तो ज़्यादा खुजलाई नहीं, नरम हाथ से ऊपर हाथ फिरा लेना। अगर नाखून लगा लिया तो नाखून आपका सेप्टिक भी कर सकता है, इसलिए नाखून ना लगे तो खुजलाना नहीं है इसको। दूसरा इलाज भी आपको बताना बताना चाहता हूँ, उससे पहले आपको एक दो बात जो बतानी है वही बता रहा हूँ आपको कि कभी भी खुजलाना नहीं, अगर खुजला लिया तो ये रोग बढ़ सकता है, सेप्टिक हो सकता है। आगे कि आप कभी भी नंगे पाएँ घर में ना डोलें, इधर उधर फिरना हो तो आपको क्या करना है कि रसोई में और में जाते हैं तो ऊनी मोजे ज़रूर पहन के रखें। हाथ जब भी आपके खाली हो, कोई काम नहीं कर रहे हो तो हाथों में भी ऊनी दस्ताने लगा के रखें। इससे आपके बहुत ज़्यादा हाथों की उंगलियों के, पैरों की उंगलियों के आपके बहुत ज़्यादा हिफाजत होगी और दर्द में बहुत राहत मिलेगी। अब आपको दूसरा नुस्खा भी बता रहा हूँ कि आपको क्या कर रहा है कि यही आपको सरसों का तेल ले लेना है और उसके अंदर पाँच छः कलियाँ, लहसुन की पाँच छः कलियाँ छील के अंदर डाल लेनी है और इसको गर्म करना है और तब तक हल्के आंच पे गर्म करना है जब तक भी कलियाँ पक ना जाए। जब कलियाँ पक जाए तो कलियों को निकालो तो अच्छी बात है, नहीं निकालो तो अंदर पड़ा रहने दो। और गुनगुना तेल रहे तो गुनगुना तेल हाथों पे हल्के हाथ से मालिश करना है, उंगलियों के ऊपर, पैरों की उंगलियों पर, जहां भी आपके ये दर्द महसूस हो, खुजली महसूस हो, लाली महसूस हो, सूजन महसूस हो, वहाँ पे आप इस तेल को लगाएंगे तो पहली बार में आपको 80% तक आराम मिलना ज़रूरी होगा, मिल जाएगा आपको आराम। आप ये लगा के देखना, आपके कुछ दिन लगाओगे तो ये रोग ख़त्म हो जाएगा। वैसे ये सर्दियों का रोग होता है, गर्मियों में अपने आप ख़त्म हो जाता है। इसके लिए कोई दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। बस इतना ही कि डिटर्जेंट के अंदर हाथ धो तो उससे पहले तेल, सरसों के तेल से चुपड़ के उसके बाद में कपड़े धोना शुरू करोगे तो ये रोग अपने आप कम हो जाएगा। ये आप करके देखें। कल फिर एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।